मुवी के स्टार्ट होते ही हमें एक पैलस दिखाया जाता है जहांपर एक इंजर्ड आदमी उस पैलस में किसी से चुपने की कोशिश कर रहा था क्योंकि उसकी बॉड़ी पर किसी ने एरो मारा हुआ था पैलस में जगा जगा पर लबेल्स नामी पोस्टर लगे हुए थे पूरे पैलस में अंधेरा चाया हुआ था जो कि ड्राउना लुक दे रहा था वहीं दो छोटे बच्चे भी किसी से चुप रहे थे और वो दोनों भाई थे उन बच्चों में चोटे बच्चे का नाम एलेक्स था एलेक्स का भाई उसे कबड में चुपा देता है लेकिन तबी वो इंज़र्ड आदमी वहाँ पर आ जाता है और वो एलेक्स के भाई से हेल्प मांगता है वहीं एक लेड़ी उस इंजर्ड आदमे को बचाने के रिए जिला रही होती है इस इंसिडेंट के बाद 30 साल गुजर जाते हैं जहां पर एक लड़की जिसका नाम ग्रेस था उसकी शादी हो रही थी एलक्स के साथ और ये लड़की ग्रेसी मूवी की मेन करेक्टर है एलक्स वही चोटा बच्चा है जिससे हमने 30 साल पहले देखा था जो कि अब बड़ा हो गया है और ये एक काफी रिच फैमली थी जिबकि ग्रेस और फनेज में बली बड़ी थी ग्रेस और एलक्स एक दूसरे से काफी प्यार करते थे लेकिन 30 साल पहले होने वाले इंसिटन्ट की वज़े से एलक्स अपनी फैमली के साथ नहीं रहता था बलकि वो अलग रहता था शादी से पहले एलक्स का भाई ग्रेस को वार्ण करता है ये कहते हुए कि तुम्हारी पास आखरी चांस है शादी के लिए इंकार कर दो क्यूंकि हमारी फैमली अच्छी नहीं है तो मैं हमारी फैमली से दूर रहना चाहिए यहां पर ग्रेस कुछ भी समझ नहीं पाते कि आखरी क्या कह रहा है लेकिन हैरान तो वो तब होती है जब एलेक्स भी उसे सेम बात कहता है वो कहता है कि मेरी फैमली के लोग बिलकुल ही अलग और अजीब तरह के हैं लेकिन ग्रेस उसकी बात नहीं मानती और कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ इसलिए मैं तुम्हारे सा जिन्दगी को जाना चाहती हूँ एलेक्स की फादर ग्रेस को ना पसंद करते थे क्योंकि वो और्फोनेज में जुपली बड़ी थी लेकिन वो शादी से खुश थे क्योंकि इस वज़े से अटलिस्ट एलेक्स घर तो वापिस आ गया था एलेक्स की पूरी फैमिली समझती थी कि ग्रेस उससे पैसों के लिए शादी कर रही है क्योंकि वो एक काफे रिच फैमिली जो थी जिबकि दूसरी तरफ ग्रेस को भी इस बात का अंदाजा नहीं था कि ये फैमिली कितनी मिस्टेरियस है इसके बाद ग्रेस और एलेक्स की शादी हो जाती है जब वो लोग अपने रूम में होते हैं तब एलेक्स की आर्ट एक सीक्रेट दोर से चुपकर उन्हीं देख रही थी ग्रेस उसे देख लीती है और वो बहुत ज्यादा डर जाती है एलेक्स की आर्ट कहती है कि सब लोग तुमारा वेट कर रहे हैं और ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है एलेक्स ग्रेस को बताता है कि जब भी कोई नया मेंबर हमारी family में आता है तो उसे रात की 12 बजे एक game खेल दी होती है और तुम्हें कार्ट स्लेक्ट करना होगा और जो भी उस कार्ट पर आएगा हम वो ही game खेलेंगे वो बताता है कि ऐसे game स्केल कर हमारी family ने बहुत सारा पैसा कमाया और बस तबी से ये हमारी family का एक रिवाज बन गया है ये सारी बाते सुनकर grace को काफ़ी हरानी होती है और उसे काफ़ी अजीब भी लग रहा था फिर वो पोच्छती है कि क्या game में मेरा जितना जरूरी है जिस पर Alex कहता है कि नहीं बस तुमने उस game को खेलना है यही जरूरी है Alex जब नीची आता है तब उसका फादर उससे पुछता है कि तुमने Grace को game के बारे में किया कुछ बता दिया है जिस पर वो कहता है कि सीक्रिट तो मैंने अभी तक रिवेल नहीं किया और ना ही मैं कभी उसे बताऊंगा बलकि सुबह होते ही मैं ग्रेस को यहां से लेकर चला जाऊंगा इसके बाद ग्रेस नीची आती है और एलक्स की मदर उससे बात करती है जिससे ग्रेस को काफी अच्छा फिल होता है क्योंकि उसने अपनी सारे जिनगी अकेले ही गुजारी थी और अब उसे एक फैमली मिल गई थी वहां पर सिर्फ एलक्स की मदर ही थी जो ग्रेस को पसंद करती थी और कोई भी नहीं करता था तबी वहां पर एलक्स की सिस्टर भी अपने बच्चों और हैस्बेंट के साथ आ जाती है फिर वो लो ग्रेस को एक रूम में ले जाते हैं और ये रूम सिर्फ फैमली की मेंबर्स का ही था और किसी का यहां पर जाना अलाउट नहीं था ये रूम और इस रूम में पड़े हुई सारे चीज़ें काफी क्रीपी लुक दे रही थी क्यूंकि वहां पर हर तरह की बहुत सारे वैपन्स पड़े हुए थे ग्रेस वो सब कुछ देख कर काफी हैरान रह जाती है और डर भी रही होती है वहीं उसे एक आदमी की पिचर भी दिखाई देती है जिस पर एलेक्स के फादर बताते हैं कि ये मेरे फादर है और साथ साथ वो ग्रेस को अपनी फैमली की हिस्टरी और गेम के बारे में भी बताता है कि बहुत सालों पहले ये ट्रेडिशन मेरे फादर ने शुरू किया था और उन्हें कार्ड्स की गेम खेलना बहुत पसंद था और मेरे फादर की कार्ड्स की एक शौप बे थी और एक दिन मेरे फादर एक अजीब आदमी से मिले जिसका नाम लबेल था जहां पर उन दोनों ने काफी घंटों तक कार्ड्स वाली गेम खेली जिसमें मेरे फादर ये गेम जीद गए तब लबेल ने मेरे फादर को अपना मिस्टेरियस बॉक्स गिफ्ट के तोर पर दिया और कहा कि आपकी आने वाले जनरेशन और भी ज़्यदा अमीर और सकसेस्फुल होती जाएगी बस करना सिर्फ यह है कि जो भी इस बॉक्स के थ्रू गेम आएगी वो खेलनी होगी इसके बाद मेरे फादर ने स्पोर्स का पुरा समान बनाया और अब उनके पास स्पोर्स की एक पुरे टीम है इसलिए जो भी इस फैमली में न्यू मेंबर आएगा उसे इस बॉक्स के जरिये गेम खेलनी होगी और जो गेम हमने खेलनी है वो लबेल ही हमें बताएंगे फिर एलक्स के सिबलिंग्स उन गेम्स की बारे में बताते हैं जो उनके टाइम पर उनके पास आई थी ग्रेस उस बॉक्स को पकड़ कर कार्ड निकालती है और कार्ड पर जो गेम आई थी वो थी हाइड एंसी और उस कार्ड को देखते ही पूरी फैमली बिल्कुल खामोश हो जाती है और काफी हैरान भी ग्रेस हसते हुए पुछती है कि क्या हम लोग सच में ये गेम खेलने वाले है फिर एलक्स का फादर ग्रेस को चुपने के लिए बोलता है और पूरे फैमली ग्रेस को डूंडेगी और ये सब कुछ ग्रेस को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था लेकिन उसे क्या पता था कि ये गेम कितनी मिस्टेरियस है और ये कोई नॉर्मल गेम नहीं है फिर सारे कैमराज और डोर्स बंद करवा दिया जाते हैं क्योंकि वो लोग लबेल की रूल्स को फॉलो कर रहे थे फिर वहाँ पर एक म्यूजिक प्ले कर दिया जाता है और घर के सारे मेंबर्स अपने अपने वैपन्स लेकर बिल्कुल तयार हो जाते हैं अब क्योंकि रूल्स का खयाल रखकर खेलना होता था इसलिए वो सारे लोग रूल्स को फॉलो कर रहे थे फिर ट्रेडिशन की मुताबी गेम को स्टार्ट कर दिया जाता है अब क्योंकि एलेक्स इस गेम में पार्टिस्पेट करना नहीं चाता था इसलिए वो जाकर एक रूम में बैठ जाता है जहांपर एलेक्स की सिस्टर इन लॉउ उस पर नजर रखे हुए थी क्योंकि वो वहाँ पर बैटे बैटे बोर हो गई थी लेकिन तभी एलेक्स पिची से आकर ग्रेस को पकड़ कर एक रूम में ले जाता है और वो दोनों हैस्बेंट वाइफ उसे रूम में जाकर चुप जाते हैं लेकिन तभी उनके कदमों की आवाज सुनकर उनकी मेंट जाक जाती है अब क्योंकि वो मेंट एलेक्स की नेफ्यूस का खयाल रख रही थी तो कदमों की आहट सुनकर उसे रिलाइज होता है कि शायद वाँ पर बच्चा ही होगा क्योंकि वो अपने बिस्तर पर नहीं था उस वक्त इसलिए वो चेक करने के लिए जाती है और वो उसे रूम में आ जाती है जहांपर एलेक्स और ग्रेस चुपे हुए थे लेकिन तभी एलेक्स की सिस्टर उसे शूट कर देती है गोली आकर सिधा उस मेड की आँख में लगती है जिससे उसकी आँख ही निकलकर बाहिर आ जाती है और दोर गिर जाती है ये देखकर ग्रेस बहुत ज्यादा डर जाती है तब ही वहाँ पर फैमली के बाकी मेंबर्स भी आ जाते हैं और वो इस बारे में डिसकेशन कर रहे होते हैं कि इस डेट बाडी को जल से जल कहां पर रखा जाए क्योंकि अगर ग्रेस ने इसको देख लिया तो उसे इस फैमली की रियालिटी पता चल जाएगी लेकिन उन्हें क्या पता था कि ग्रेस तो ये सब कुछ देख चुकी है और उसे इस फैमली का पता भी चल गया है ग्रेस ये सारे बाते सुन लेती है और उसे सारे बात समझा गई थी कि ये फैमली मुझे मारना चाह रही है तब एलेक्स उसे कहता है कि जल से जल हमें यहां से भागना होगा यह हमारे लिए जरूरी है और वो ग्रेस को ये बात भी बताता है कि जो कार्ड तुमने स्लेक्ट किया था वो बोत ही खतरनाक है हाइडन सीक का मतलब नॉर्मल हाइडन सीक बिल्कुल नहीं है बलकि तुम चुपोगी और ये सारी फैमली तुमें डूंडेगी लेकिन यहाँ पर ग्रेस बड़ी चलाकी से अपने जान बचाते होई स्टडी रूम में चली जाती है लेकिन तब ही वहाँ पर एलेक्स का भाई आ जाता है और ग्रेस उससे हेल्प मांगती है ताकि फैमिली की सारे मेंबर्स मिलकर ग्रेस को मार दे 10 सेक्टेंड होते ही ग्रेस वहाँ से भाग जाती है जहां पर एलेक्स का भाई आवाज लगा कर फैमिली की सारे मेंबर्स को बुला लेता है और वो सारे लोग एलेक्स की भाई पर घुसा करते हैं कि तुमने ग्रेस को क्यों नहीं मारा फिर एलेक्स का फादर कैमराज की मदद से ग्रेस को डूनने का फैसला करता है लेकिन तब ही वो देखते है कि कैमराज वाले रूम में तो एलेक्स है जिसने सारे डोर्स खोल दिये है लेकिन इसकी बावजूत भी ग्रेस वहाँ से भाग नहीं पाई क्योंकि वहाँ पर एलेक्स का अंकल था और उसने ग्रेस को मारने की काफी कोशिश की और उन दोनों की बीच काफी फाइट हुई लेकिन ग्रेस उसे इंजर्ट कर के वहाँ से भाग गई एलेक्स का फादर और उसके भाई कैमराज रूम का दर्वाजा तोड़ कर अंदर आ जाते हैं और वो एलेक्स को बेहोश कर देते हैं और उसे हैंड कफ से बान दिया जाता है इसके बाद ग्रेस चुपने के लिए दुबारा उसी लिफ्ट में जाती है लेकिन वहाँ पर अल्रेड़े डर कर उनकी मेड चुपी हुई थी जो उसे इंजर्ड आदमी को बचाने के लिए चिला रही थी और वो इंजर्ड आदमी उसका हैस्बन था जोकि इस गेम का शिकार हो गया वो एलेक्स के फादर को बता रही होती है कि लबेल ये कुर्बाने सिर्फ उन्हें लोगों से लेता है जिनने वो स्लेक्ट करता है फैमले को गाइड करने के लिए जैसे पहले उन्होंने मुझे स्लेक्ट किया और अब उन्होंने एलेक्स को कर दिया ताकि वो उपनी वाइफ की कुर्बानी थे ग्रेस भागते हुई एनिमल्स फार्म में आ जाती है और उस फार्म में पहले से ही एलक्स का नेफ्यू था ग्रेस सोचती है कि शायद ये बच्चा डर कर यहाँ पर छुपा हुआ है इसलिए वो उससे बात करने की कोशिश करती है लेकिन वो बच्चा ग्रेस को शोट कर देता है और वो गोली ग्रेस के हाथ की आर पार हो जाती है ये देखकर ग्रेस को गुसा जाता है और वो उस बच्चे को पंच मार कर बेहोश कर देती है और खुद वो गिर जाती है एनिमल्स फार्म के बेस्मेंट में जहां पर बहुत सारे डट बॉडिस पड़े हुई थी और ये उन लोगों के डट बॉडिस थी जो इस गेम का शिकार हुए इसका मतलब ये था कि अब से पहले भी वो बहुत सारे लोगों को मार चुके थे ग्रेस किसी तरह बड़े मुश्किल से वहां से बाहिर आ जाती है लेकिन एक कील उसके हाथ में गुज जाती है जिससे वो और ज्यादा इंजर्ड हो जाती है और उसे काफ़े तकलीफ होती है वो में गेर से बागने की कोशिश करती है फिर वो एक गाड़े से भी हल्प मांगती है लेकिन वो उसकी हल्प नहीं करती है फिर वो जान बचाने के लिए भागते हुए जंगल में चली जाती है और एक ट्री के पीछे जाकर छुप जाती है क्यूंकि एलक्स का अंकल उसका पीछा कर रहा था और वो वहाँ पर पहुंच जाता है लेकिन ग्रेस एक वायर से उसका गला दबा देती है और गाड़े लेकर वहाँ से चली जाती है इसकी बाद ग्रेस ऑपरेटर को कॉल करती है और वो लाइन को पुलिस नमबर से कॉनेक्ट करने के लिए कहती है लेकिन ऑपरेटर बजाए उसके हेल्प करने के लिए ये कहकर call card देता है कि ये गाड़ी चोरी की है और अब Grace वहाँ पर फस चुके थी लेकिन तबी वहाँ पर Alex का अंकल आजाता है और वो Grace को बेहोश कर देता है और वो उससे गाड़ी की पिछली सीट पर डाल देता है फिर वो एलक्स की फादर को वीडियो कॉल करता है और पूरी फैमली को बताता है कि मैंने ग्रेस को पकड़ लिया है तुम कुर्बाने की जल्दी से तैयारी करो लेकिन तबी ग्रेस को होशा जाता है और वो उस पर अटेक कर देती है जिससे गाड़ी का बेलस खराब हो जाता है और वो जाकर एक ट्री से टकरा जाती है जिससे एलक्स के अंकल कीमो के पर ही मौत हो जाती है लेकिन इस एक्सिडंट में ग्रेस बच जाती है फिर वो Grace को बांन कर एक रिट्टॉल कर रहे होते हैं वो कुछ स्पैल's बोलते हैं और एक ड्रिंक भी पीते हैं और जैसे एलेकस का फादर Grace को मारने वाला होता है उन सब को खुन की वामिट होने लगती है क्योंकि एलक्स के भाई ने उनकी ड्रिंक्स में कुछ मिला दिया था और मौके का फाइदा उठा कर वो ग्रेस को आजाद कर देता है और वहाँ से भागने में उसके हेल्प बे करता है लेकिन तबी वहाँ पर उसकी वाईफ आ जाती है और उसे शूट कर देती है ये देखकर ग्रेस को बहुत ज्यादा हुसा आता है और वो उसकी वाईफ को मार कर बेहोश कर देती है ऐसा करके वो वहाँ से भागने लगती है एलक्स को भी अब होश आ गई थी और वो अपने हैंकफ से अजाद हो जाता है फिर वो बाहिर आकर दिखता है कि उसका भाही मर चुका है ग्रेस वहाँ से भाग रही होती है कि तब ही वहाँ पर एलक्स का फादर आ जाता है और वो ग्रेस को मारने की कोशिश करता है लेकिन ग्रेस एक लैंप से उस पर अटैक कर देती है जिससे वहाँ पर आग लग जाती है लेकिन जैसे ग्रेस तोड़ा आगे जाती है वहाँ पर एलेक्स की मदर आ जाती है और उसे मारने की कोशिश करती है और वो गुसे में ग्रेस को कहती है कि तुम हमारी फैमली को डिजर्व ही नहीं करती है यहां पर भी Grace को बहुत ज़्यादा हुसा आता है और उनके बीच का फाइट होती है और तबी Grace के हाथ में लबेल का वो बॉक्स लग जाता है जिससे वो Alex की मदर को हिट करके उसे बहुत बुरे तरीके से मार डालती है और कहती है कि तुम और तुम्हारे फैमिली ही मुझे डिजर्व नहीं करती भाड़ में जाओ तुम लोग वहां पर Alex भी होता है और वो अपनी आँखों से वो सब कुछ देख लेता है कि Grace ने उसकी मदर को कितने बुरे तरीके से मार डाला है जिससे Alex के दिल में Grace का प्यार खतम हो जाता है और वो चेंज हो जाता है और अब वो खुद Grace को पकड़ कर अपनी फैमिली की पास ले जाता है वो सब लोग Grace को पकड़ लेते हैं और इस बर Alex खुद Grace को मारने वाला था लेकिन जैसे एलेक्स उसे मारने वाला होता है वो साइट पर हड़ जाती है लेकिन नाइफ उसके शोल्डर पर लग जाता है और इसके बाबा जोल भी वह हमत नहीं हारती और वह हमत करके उठकर खड़ी हो जाती है और इस बार वो काफी अग्रेसिव थी लेकिन तब ही वो देखते हैं कि सुबा हो गई है और ये देखकर वो सब लोग छुपने लगते हैं क्योंकि उनका मानना था कि अब वो सब लोग मर जाएंगे लेकिन अब क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता यानि वो नहीं मरते तो वो काफी हैरान भी हो जाते हैं और खुश भी और कहते हैं कि अब चाहे कुछ भी हो जाए हम इस लड़की ग्रेस को जिन्दा नहीं चोड़ेंगे क्योंकि यह हमारी फैमली उसकी रियालिटी जान जिरी है और तभी एलक्स की आंट एक उलाड़ी से उसे मारने जाती है लेकिन इससे पहले ही वो बहुत बुरे तरीके से ब्लास्ट होकर मर जाती है यानि इसका मतलब यह था कि जो कुछ वो लोग कह रहे थी वो बिलकुल सच था और लबेल अब सब को एक एक करके बुरे तरीके से मारता जा रहा था और वो एक एक करके बुरे तरीके से ब्लास्ट होने लगते हैं, मरने लगते हैं एलक्स की सिस्टर अपने बच्चों को लेकर बाहर जाने की कोशिश करती है लेकिन वो भी ब्लास्ट हो जाती है पिर एलक्स का ब्रेदरी लॉला बेल के बॉक्स को उठा लीता है और बोलता है कि तुम्हें कोई हक नहीं कि तुम मुझे मार दो इतनी बुरी मौत क्योंकि मैंने हमेशा इस गेम को खेला है रूल्स का ख्याल रखते हुए लेकिन तब ही वो भी ब्लास्ट हो जाता है और अब वहाँ पर सिर्फ ग्रेस और एलक्सी बचे थे अब क्योंकि ग्रेस ने इतनी सारी पेन को बरदाश किया था इसलिए उसे जरा भी फरक नहीं पढ़ रहा था कि कौन जिन्दा है और कौन मर रहा है लेकिन उस फैमली का ऐसा हाल होता देख कर वो बहुत ज़्यादा खुश थी फिर एलक्स ग्रेस से माफी मांगता है कि मैंने तुम्हारे साथ ऐसा किया जिस पर ग्रेस कहती है कि नहीं मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगे क्योंकि मुझे डिवास चाहिए और जैसे ही वो रिंग उतार कर Alex के मूपर फैकती है तो Alex भी पूरी तरह से ब्लास्ट हो कर मर जाता है और फिर पूरे घर में आग भैल जाती है पूरा पैलस जल जाता है इसी आग में लबेल की एक लेम्स निखाई देती है और ये इस बात की तरफ हिंट था कि Grace जीत गई है और अब सारी property Grace की है क्योंकि वो Alex की वीडियो है और यहीं पर इस movie का दी end हो जाता है Thank you for watching